Hello students, welcome to my YouTube channel. और आज हम करने वाले हैं कक्षा नौ की विज्ञान यानी कि साइंस की वर्कशीट नंबर 26। ये आपकी 2 सितंबर की वर्कशीट है। इसके अंदर हम अपना टॉपिक वही पढ़ेंगे, जीवन की मौलिक इकाई कोशिका के बारे में। और इसके अंदर हमारा आज का टॉपिक होगा दैट इज़ प्लास्टिड। ठीक है, सो पहला क्वेश्चन पूछ रहा है ज्ञान जिज्ञासा दीदी, पौधे की पत्तियों का रंग हरा और फूलों का रंग अलग अलग क्यों होता है? पौधे की पत्तियों का रंग हरा होता है वो तो हमें पता है क्लोरोफिल के कारण होता है, हमने पढ़ा, पर फूलों का रंग अलग अलग क्यों होता है वो हम पढ़ेंगे। तो यहाँ पे क्या होता है कि प्लास्टिड्स जो होते हैं उनके कारण जो ये रंग है वो आता है। अलग अलग तरह के प्लास्टिड जो है वो हमारे पास पाए जाते हैं। तो जिज्ञासा उसको बताती है कि प्लास्टिड दोहरी झिल्ली वाला कोशिका अंग है जो केवल पादप कोशिका में स्थित होता है। पादप कोशिका यानी कि पौधों की जो कोशिका होती है, प्लांट सेल जो होता है उसके अंदर पाया जाता है, एनिमल्स में नहीं होता। आपने एनिमल्स के कलर देखे, कोई गुलाबी हो यानी कि मनुष्य ही ले लो, मानव ही ले लो, आपने गुलाबी रंग का इंसान देखा है, लाल रंग का, हरे रंग का, ठीक है, सारे क्या होते हैं मतलब कईयों पे ब्लैक होते हैं, कोई वाइट होते हैं, कोई सांवले होते हैं, वो चमड़ी का रंग, स्किन कलर उसको सेम ही बोला जाता है। वो टैनिंग यानी कि टेम्परेचर के और एरिया के हिसाब से अलग अलग होते हैं। अब ये तो नहीं कि अफ्रीका में लाल गुलाब नहीं होता, काले लोग होते हैं तो लाल गुलाब भी तो होता ही है, जो सफ़ेद गुलाब है वो भी तो होता है। तो मनुष्य का कलर तो एक ही होता है, उसको हम अलग अलग कलर नहीं लेके चल सकते, उसको स्किन कलर ही लेके चलते हैं हम, ठीक है। अब वो अलग अलग जो पृथ्वी पे रहते हैं उसके हिसाब से हो जाता है। तो अब यहाँ पे क्या होता है देखो कि प्लास्टिड जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। पहला जो है वो ल्यूकोप्लास्ट होता है और दूसरा जो होता है वो क्रोमोप्लास्ट होता है। अब ल्यूकोप्लास्ट क्या होता है, श्वेत तथा रंगहीन होता है। श्वेत यानी कि सफ़ेद या बिना रंग का होता है। यह अंगक पादिप पादप जो कोशिकाएं होती हैं उसमें खाद्य पदार्थ यानी कि प्रोटीन, स्टार्च, तेल का भंडारण करता है। ये तो ल्यूकोप्लास्ट हो गया। अब chromoplast is very interesting. Chromoplast क्या होता है देखो, इस प्लास्टिड में विभिन्न रंग के वर्णक होते हैं जैसे पीले, नारंगी, लाल इत्यादि। अलग अलग आप जो फूलों के रंग देखते हो ना, जो ये क्रोमोप्लास्ट होता है इसमें अलग अलग तरह के प्लास्टिड्स होते हैं जो पादप फूलों और फलों के विभिन्न रंग प्रदान करते हैं। तो वो उससे क्या होता है, हमारे जो फ्रूट्स होते हैं, फल जो होते हैं उनका रंग अलग अलग होता है, जो फूल होते हैं उनका रंग अलग अलग होता है, ठीक है। जिसमें क्रोमोप्लास्ट में हरे रंग का वर्णक क्लोरोफिल होता है। ये तो हमें पता है कि क्रोमोप्लास्ट में एक हरे रंग का वर्णक क्लोरोफिल होता है जिससे पौधों के जो पत्ते होते हैं वो हरे रंग के होते हैं। उसको क्या कहा जाता है, क्लोरोप्लास्ट। जो पत्तियों, पादप को जो पत्तियां हैं या जो पूरा पेड़ है उसको क्या देता है, हरा रंग देता है। क्लोरोप्लास्ट में जीव जगत की सबसे बड़ी जो महत्वपूर्ण रासायनिक क्रिया है, जैव रासायनिक क्रिया, प्रकाश संश्लेषण होती है। तो प्रकाश संश्लेषण कहाँ पे होती है, क्लोरोप्लास्ट के अंदर होती है। क्लोरोप्लास्ट कहाँ पे होता है, क्रोमोप्लास्ट में होता है। और क्लोरोप्लास्ट में क्या पाया जाता है, क्लोरोफिल पाई जाती है।
क्वेश्चन देखो, क्लोरोफिल किसमें होती है? क्लोरोप्लास्ट में। प्रकाश संश्लेषण किसमें होता है? क्लोरोप्लास्ट में। क्लोरोप्लास्ट किसमें होता है? क्रोमोप्लास्ट में। ठीक है, हो गया। इसके भीतर पाए जाने वाले खाली स्थान को स्ट्रोमा कहते हैं। जो खाली स्थान इसके अंदर बच जाता है उसको स्ट्रोमा कहा जाता है। जो एक तरल पदार्थ मैट्रिक्स से भरा रहता है, जिसमें बहुत सी झिल्ली वाली परतें होती हैं, जिन्हें थाइलेकोइड जो है, थाइलोकोइड जो है उनको कहा जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया की तरह प्लास्टिड में भी अपना डीएनए तथा राइबोसोम होते हैं। प्लास्टिड में भी अपना जो डीएनए है और राइबोसोम्स होते हैं। तो ऐसे दो आपने कोशिका अंग बताने हैं जिनमें अपना डीएनए होता है। तो पहला है माइटोकॉन्ड्रिया, दूसरे हैं प्लास्टिड। ठीक है, अब यहाँ पे आपको स्ट्रक्चर्स दी हुई हैं, देख लो। यहाँ पे आपको डीएनए दिखाया हुआ है, राइबोसोम्स दिखाए हैं, स्ट्रोमा दिखाया हुआ है खाली वाला, और ये आपको थाइकोलॉइड दिखाई हुई है। ये वाली जो अलग अलग परतें आपको दिख रही है ना, ये वाली, ये है थाइकोलॉइड। ठीक है, तो उसके बाद में है दूसरा क्वेश्चन जो ज्ञान ने पूछा, दीदी प्रकाश संश्लेषण की क्रिया क्या होती है? अब ये तो बच्चों वाला क्वेश्चन है, सबको आता है। प्रकाश संश्लेषण क्या होता है? पौधे अपना खाना बनाते हैं, ठीक है। संश्लेषण की क्रिया सभी जीवों के लिए बहुत महत्वपूर्ण होती है। यह क्रिया पादप कोशिका में क्लोरोप्लास्ट में क्लोरोफिल वर्णक की वजह से होती है। होती कहाँ पे? फोटोसिंथेसिस यानी कि प्रकाश संश्लेषण क्लोरोप्लास्ट में होती है। किसकी वजह से होती है? क्लोरोफिल की वजह से होती है, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या हुआ कि इस क्रिया में हरे पौधे सूर्य से प्रकाश की उपस्थिति में, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में जो हरे पौधे होते हैं वो वायु में से कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, भूमि में से जल और कार्बनिक पदार्थ जैसे कार्बोहाइड्रेट, उससे कार्बनिक पदार्थ यानी कि जैसे कार्बोहाइड्रेट, ग्लूकोज का निर्माण करते हैं, ठीक है, और ऑक्सीजन गैस को बाहर निकालते हैं। तो 6 CO2 के जो मॉलिक्यूल्स हैं, अणु जो है वो लिए, 12 पानी के अणु लिए, प्रकाश और क्लोरोफिल की उपस्थिति के अंदर ये रिएक्शन हुई कि क्या बना, रासायनिक क्रिया हुई, तो ये बना C six H twelve O six, इसको ग्लूकोज कहा जाता है। ये होगी ऑक्सीजन और ये हो गया पानी जो बाहर निकल जाता है, ठीक है। तो ये हो गया प्रकाश संश्लेषण। इसके बाद चलते हैं किसके ऊपर, अपने क्वेश्चंस के ऊपर। टोटल चार क्वेश्चंस हैं, तो चलिए इनको डिस्कस करते हैं। सो, बात करते हैं बच्चे अब क्वेश्चंस की, सॉल्यूशंस की, यानी कि वर्कशीट के जो क्वेश्चन हमें दिए उनके सॉल्यूशन की। पहला क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक कोशिका अंग कौन सा है? तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया क्लोरोप्लास्ट में होती है। इस प्रक्रिया का सबसे प्रमुख घटक क्लोरोफिल है जो क्लोरोप्लास्ट के अंदर पाई जाती है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है, प्लास्टिड के विभिन्न प्रकार तथा उनके कार्य लिखिए। प्लास्टिड के विभिन्न प्रकार लिखने हमने और उनके कार्य लिखने हैं, तो हमने दो तरह के जो प्लास्टिड हैं वो किए हैं, ल्यूकोप्लास्ट और क्रोमोप्लास्ट। ल्यूकोप्लास्ट वो प्लास्टिड्स हैं जो वसा यानी कि फैट, तेल, स्टार्च और प्रोटीन आदि जो पौधे के खाद्य पदार्थ हैं उनको स्टोर करते हैं, ठीक है। क्रोमोप्लास्ट वो होते हैं जिनके अंदर एक हरे रंग का या अलग-अलग तरह के जो लवक है वो होते हैं, ठीक है, और जो फोटोसिंथेसिस के अंदर जो है वो काम आते हैं, ठीक है। क्लोरोप्लास्ट पौधों का प्रकाश संश्लेषक अंग है, इसमें क्लोरोफिल हरे रंग के द्रव्य होते हैं, ठीक है। थोड़ा सा डिस्क्राइब किया, इसमें और तरह के और रंग के लवक भी होते हैं, ठीक है। उसके बाद में प्रकाश संश्लेषण को संक्षेप में वर्णन कीजिए। तो प्रकाश संश्लेषण एक ऐसी क्रिया है जिसमें पेड़ पौधे सूरज के प्रकाश और कार्बन डाइऑक्साइड की मदद से अपना भोजन बनाते हैं। ये एक ऐसी प्रक्रिया जिसमें सूर्य की ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित होती है। इसका उपयोग कई जीव जंतु जैसे पौधे, शैवाल, बैक्टीरिया आदि करते हैं। उसके बाद में आपको रिएक्शन दी है। Six C O two plus twelve H two O क्या बनाते हैं? C six H twelve O two O six, उसके बाद में सिक्स ओ टू और एच टू ओ, यानी कि ग्लूकोज, ऑक्सीजन और पानी जो है वो रिलीज करते हैं क्लोरोफिल और प्रकाश के प्रेजेंस के अंदर, उपस्थिति के अंदर। ठीक है, तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर के ऊपर। क्लोरोफिल किस प्लास्टिड में होता है? ऐसी दो कोशिकाओं का नाम आपने लिखना है, कौन सी दो कोशिकाओं का अपना डीएनए होता है। तो क्लोरोफिल जो है वो क्रोमोप्लास्ट प्लास्टिड में होता है, प्लास्टिक लिखा है यहाँ पे, प्लास्टिड कर लेना, ठीक है, ये ठीक है। तो क्रोम क्लोरोफिल जो है वो क्रोमोप्लास्ट प्लास्टिड में होता है। इस जिस क्रोमोप्लास्ट में क्लोरोफिल होता है उसे क्लोरोप्लास्ट कहा जाता है, ठीक है। उस क्रोमोप्लास्ट जिसके अंदर क्लोरोफिल होता है उसको क्लोरोप्लास्ट कहा जाता है, ठीक है। ध्यान रखना क्रोमोप्लास्ट और क्लोरोप्लास्ट का। नेक्स्ट है माइटोकॉन्ड्रिया और प्लास्टिड में अपना डीएनए अणु अणु के रूप में होता है, जिसमें कोशिका का निर्माण और संगठन सभी आवश्यक सूचनाएं होती हैं, ठीक है। ये हो गया क्वेश्चन नंबर फोर, ठीक है हमारा। उसके बाद में ये हमारी यहाँ पे जो वर्कशीट है वो पूरी होती है। नेक्स्ट हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर अगली वर्कशीट के साथ, जो हमारी वर्कशीट नंबर 27 है उसके साथ।